Tradgo app से पैसे कमाने का सबसे पॉपुलर और सबसे आसान तरीका है दोस्तों रिचार्ज करके पैसे कमाना। अब आप लोग दोस्तों दूसरे का रिचार्ज कीजिए या फिर अपना कीजिए, आप लोगों को कमीशन मिलेगा दोस्तों, अर्निंग होगी। तो भाई आखिर ये मोबाइल रिचार्ज दोस्तों हम लोग कैसे कर सकते हैं Tradgo app में या फिर जो है Tradgo app से, ये मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। साथ ही दोस्तों इससे आप लोगों को कमीशन किस प्रकार से मिलता है, कहाँ मिलता है, कैसे अर्निंग होती है, वो भी बताऊंगा। फिलहाल आप देख सकते हो दोस्तों मैंने अट्ठावन रुपये का अभी अभी रिचार्ज किया है। आप लोग देख सकते हैं ये सक्सेस हो चुका है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। तो ये मैंने कैसे किया दोस्तों और कैसे आप लोग सक्सेसफुली रिचार्ज कर सकते हैं, चलिए जानते हैं। अगर आप में से किसी ने Tradgo एप्लीकेशन को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप लोगों को पोस्ट पेड बिल पे करना है दोस्तों तो यहाँ से कर सकते हैं, मोर पे क्लिक करो और यहाँ पर आपको पोस्ट पेड बिल ऑप्शन मतलब पोस्ट पेड बिल पे करने का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन दोस्तों मैक्सिमम लोग यहाँ पर प्रीपेड ही रिचार्ज करते हैं, प्रीपेड रिचार्ज करते हैं। तो भाई आप लोगों को कुछ नहीं करना, मोबाइल रिचार्ज करने के लिए सिंपल सा मोबाइल रिचार्ज पे क्लिक करना है। क्लिक किया, अभी देखो यहाँ आप लोग या तो मोबाइल नंबर डाल सकते हो सीधा सीधा, या फिर यहाँ से आपके कॉन्टैक्ट में से चूज कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल दूंगा। जैसे दोस्तों मैंने अपना मोबाइल नंबर डाला तो यहाँ पर ऑपरेटर और सर्कल ऑटोमेटिकली चूज होकर के आ चुका है दोस्तों। अगर ये गलत है दोस्तों तो इसको आप लोग सही करेंगे, ठीक है। ऑपरेटर गलत है तो सही कर लीजिए, सर्कल गलत है तो चूज़ कर लीजिए दोस्तों क्लिक करके, ठीक है। जैसे चूज़ करेंगे तो लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, चूज़ कर लीजिए दोस्तों। आप लोग दोस्तों डायरेक्टली मोबाइल नंबर नहीं डालेंगे, कॉन्टैक्ट में से मोबाइल नंबर चूज़ करेंगे तो आप लोगों को ऑपरेटर और सर्कल चूज़ करने के लिए कहा जाता है दोस्तों। तो सही से चूज़ कर लेना आपका जो भी है वो। अब दोस्तों नीचे हम लोगों को प्लान्स देखने को मिल जाएंगे, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। टॉक टाइम में जाएंगे तो टॉक टाइम देखने को मिल जाएगा, डाटा में जाएंगे तो डाटा, अनलिमिटेड में जाएंगे तो अनलिमिटेड। तो कैटेगरी वाइज दोस्तों आप लोग यहाँ पर प्लान्स फाइंड कर सकते हो। जो भी प्लान्स आप लोगों को दोस्तों लेना है, जिस पे प्लान के थ्रू आप लोगों को रिचार्ज करना है दोस्तों, तो वो प्लान आप लोग चूज़ कर लीजिए। मैं तो दोस्तों अट्ठावन रुपये का रिचार्ज करना चाहता हूं तो मैं इसको चूज़ करूंगा। प्लान चूज़ करने के बाद में नीचे प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। उसके बाद देखो हमारे सामने फिर ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर दोस्तों आपने Tradgo वॉलेट में पैसे ऐड कर रखे हैं, Tradgo app का वॉलेट बैलेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो फिर आप लोग इसको ही चूज़ कर लीजिए दोस्तों और पेमेंट कर दीजिए, ठीक है। नीचे क्लिक कर दीजिए, पेमेंट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, आपका रिचार्ज हो जाएगा। लेकिन आपके Tradgo वॉलेट में पैसे अवेलेबल नहीं है दोस्तों, तो ऑटोमेटिकली ये निचले वाला ऑप्शन टिक होकर के आ जाएगा इस तरीके से दोस्तों, ठीक है। और आप लोग जैसे ही पे करेंगे, पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने आपके यूपीआई ऐप्स आ जाएंगे दोस्तों, फ़ोनपे वगैरह जो भी आप लोग यूपीआई ऐप इस्तेमाल करते हैं वो, तो इनके थ्रू भी दोस्तों आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। अपना यूपीआई ऐप चूज़ कर लीजिए और यूपीआई पिन फिल करके दोस्तों पेमेंट कर दीजिए, ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर दीजिए, तो आपका रिचार्ज दोस्तों सक्सेसफुल हो जाएगा। फिलहाल तो मेरे Tradgo वॉलेट में दोस्तों बैलेंस अवेलेबल है, तो मैं Tradgo वॉलेट के थ्रू ही पैसे पे करूंगा। तो मैं Tradgo वॉलेट को चूज़ कर लेता हूं और नीचे पे पर क्लिक कर देता हूँ, मतलब जो अमाउंट दिखाया जा रहा है नीचे तो उस पर क्लिक कर देता हूँ। कभी-कभी दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि भाई अमाउंट जो है ना गलत दिखाता है, तो फिर आपको एक बार दोस्तों बैक आना होगा, फिर से प्लान चूज़ करना होगा, ठीक है। थोड़ा एक बार बैक आ जाइए और फिर से कंटिन्यू कीजिए। यहाँ पर सही अमाउंट आता है दोस्तों, यहाँ पर और यहाँ पर सही अमाउंट है तो फिर दोस्तों पे होगा, नहीं तो दिक्कत आती है, ठीक है। तो एक बार बैक आ करके आप लोग उसको सही कर लेंगे। तो फिलहाल दोस्तों मैं नीचे क्लिक कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों फाइनली हमारा रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। कभी-कभी थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों, ठीक है, बाद में आप लोगों को बताया जाता है भाई रिचार्ज सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं, और कभी-कभी तुरंत हो जाता है दोस्तों। आपका जो रिचार्ज है दोस्तों वो आप लोग कहाँ चेक कर सकते हैं, तो रिपोर्ट्स पे क्लिक करो और उसके बाद में रिचार्ज हिस्ट्री पे क्लिक करो। आपका रिचार्ज यहाँ पर दिखाया जाएगा भाई सक्सेस है या फिर फेल हो गया है, और आपको कितनी अर्निंग हुई है दोस्तों तो वो यहाँ पर दिखाया जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। मेरे को लगभग सत्तासी पैसे यहाँ पर अर्निंग हुई है दोस्तों। अब देखो अर्निंग ये कैसे होती है, किस प्रकार से होती है, वो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। देखो दोस्तों आप लोग अगर Tradgo वॉलेट में पैसे ऐड करेंगे, ठीक है, मान लीजिए आप लोग सौ रुपये ऐड किए हैं और आप लोगों ने सौ रुपये का ही रिचार्ज किया है दोस्तों, तो होगा क्या, आपके वॉलेट से दोस्तों कम पैसे कटेंगे, जितना आपको कमीशन मिलना रहेगा। सपोज आपको पाँच रुपये कमीशन मिलने वाला है सौ रुपये के रिचार्ज पे, तो आप लोगों के नाइन्टी फाइव रुपीज़ ही कटेंगे दोस्तों वॉलेट से, और पाँच रुपये आपके वॉलेट में वैसे के वैसे रहेंगे दोस्तों, ठीक है। उसको आप लोग यानी कि उन पाँच रुपये को फिर आप लोग अगले ट्रांजेक्शन में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे करके दोस्तों आप लोगों को कमीशन मिलता है और ऐसे करके आप लोगों को रिचार्ज में अर्निंग होती है दोस्तों। और देखो आप लोग अगर फ़ोनपे वगैरह से पे कर रहे हैं, दूसरे पेमेंट ऐप से आप लोग रिचार्ज कर रहे हैं, पेमेंट दूसरे ऐप से कर रहे हैं दोस्तों, तो फिर क्या होगा, पूरा अमाउंट आपको पे करना होगा। सौ का रिचार्ज है, सौ रुपये पे करने होंगे आप लोगों को, और आपके Tradgo वॉलेट में आप लोगों को कमीशन मिलेगा दोस्तों। जी हाँ, कमीशन आपके Tradgo वॉलेट में ऐड हो जाएगा पाँच रुपये दोस्तों, जो भी मिलना रहेगा वो ऐड हो जाएगा दोस्तों अमाउंट के हिसाब से, कमीशन के हिसाब से। अब देखो रिचार्ज पे आप लोगों को कमीशन कितना मिलेगा वो कैसे देख सकते हैं, रिपोर्ट्स पे क्लिक कीजिए, उसके बाद माई कमीशन पे क्लिक कीजिए, उसके बाद मोबाइल। अभी देखो कौन कौन से कंपनी पे यानी कि कौन कौन से ऑपरेटर पे आपको कितना कितना कमीशन मिलेगा आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, कितना परसेंट कमीशन मिलेगा। एयरटेल के केस में डेढ़ परसेंट, बी एस एन एल के केस में चार परसेंट, जियो के केस में डेढ़ परसेंट और वी आई यानी वोडाफोन दोस्तों आप लोगों को तीन परसेंट कमीशन देता है। कोई सवाल या फिर सुझाव तो Comment कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.